नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है राहुल तो चल ये शुरू करते हैं आज हम बात करने जा रहे हैं flexbox के basics के बारे में flex में हम दो तरीके से alignment कर सकते हैं horizontally और vertically और आज हम horizontal aligning के बारी में पढ़ेंगे जैसा कि अब देख सकते हैं मैंने parent div और child div पे कुछ CSS apply कर रखी है parent div को मैंने background color दे रखा है light blue का और child div को मैंने width और height दे रखे ही है और इसको एक background color प्रवाइड कर रखा है misty rose का उसको border radius भी प्रवाइड कर रखा है 15px का चलो इसको save करते हैं और इसका effect देखते हैं refresh जैसा कि आप देख सकते हैं light blue रंग का हमारा parent div है और misty rose color का हमारा child div है चली इस parent div के कुछ और child बनाएं यह मैंने copy कर लिया paste और paste यह मैंने तीन child paste कर दिया है इधर चली इने save करते हैं और इसका effect देखते हैं refresh जैसा कि आप देख सकते हैं यह तीन div एक दूसरे के उपर stacked हो गए हैं ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि div का जो default behavior होता है वो एक block element होता है वो block में बस अकेले रहते हैं और inline नहीं रह सकते या sideways नहीं रह सकते इक दूसरे के इसलिए वो एक दूसरे के ऊपर यह तीनों stacked हो गए हैं चलिए इन divs को flex की मदद से horizontal align किया जाए flex में child div को horizontal align करने के लिए हमें parent div को एक flex container बनाना पड़ेगा उसके लिए हमें इसको display flexi property provide करने पड़ेगी तो चलिए इसे display flexi property provide करते हैं अब हमने इसे display flexi property provide कर दिये इसे save करते हैं और इसका effect देखते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं ये तीनों चाइड लिव एक दूसरे के साइड में हो गये हैं ऐसा इसलिए हुआ क्यूंकि फ्लैक्स में हम दो डिरेक्शन्स में अलाइमेंट कर सकते हैं होरिजर्टली या वर्टिकली और बाइड डिफ alltid फी डिacz नराइमेंटि जो जो ऑब wahrscheinlich डिरेक्शन्स लग रही है वो ब्लाइड डिरक्शन्सलग रही है जिसे हम रो डिरेक्शन्स भी कहते हैं उसे हम sprechen x direction प्रवाइड करते हैं यह flag direction row by default लगता है जब हम parent div को display flags के property प्रवाइड कर देते हैं इसे save करके देखिए और refresh जैसा कि आप देख सकते हैं by default इस पर इरी direction ही लगी हुई थी और यह जो row direction होती है वो left to right लगती है चलिए अब दूसरी direction दिखी जाए row reverse इसके save किया और आप देखिते हैं refresh जैसे कि आप देख सकते हैं इस पर जो direction लग रही है वो उर्टी लग रही है from right to left चलिए flex की horizontal aligning के लिए कुछ और properties देखी जाए जैसे कि justify content justify content हमारे flex items को जो कि यहां पर child div है उनको centrally align करने के लिए या उनके बीच में properly space distribute करने के काम आता है अब justify content को center की value provide करते हैं और इसका effect देखते हैं इसको save किया और आप refresh जैसा कि आप देख सकते हैं यह तीनो child div जो कि flex items हैं वो flex container के बीच में centrally align हो गए हैं चलिए justify content की कुछ और values देखी जाए जैसे कि space around space around हर flex item के दोनों side equal space को distribute करने के काम आता है चलिए इसे save करते हैं और इसका effect देखते हैं यह refresh किया जैसा कि आप देख सकते हैं हर flex item के दोनों side equal amount में space distribute हो गया है चलिए इसको inspect करते हैं window size को decrease करने पर आप देख सकते हैं दोनों side से equal amount में space reduce हो रहा है आप देख सकते हैं इससे responsive layout बनाना कितना आसान हो जाता है चलिए justify content की एक और value देखी जाए space between space between को समझने के लिए हमें यहाँ चार deep की जरुवत पढ़ीगी अब space between करता क्या है space between जो हमारे extreme flex items हैं जैसे कि यह पहला बाला इसको extreme left पर maintain रखेगा और यह जो की last one इसको extreme right पर maintain करेगा और जो हमारे यह beach के flex items हैं इनके beach में properly equal space distribute करेगा चलिए इसको save करते हैं और इसका effect देखते हैं और यह हम करा refresh जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा जो पहला flex item है वह extreme left पर maintain हो गया है और जो हमारा फोर्थ है वह extreme right में maintain हो गया है और जो हमारी यह beach flex item है इनके beach में properly equal space distribute हो गया है और इस layout में भी no size degrees करने पे इनके बीच में equal amount में space distribute होता है आप भी इन properties का इस्तमाल करें और अपने web development को एक level उपर ले जाएं next वीडियो में हम flex की vertical direction में alignment सीखेंगे प्लीज लाइक, share and subscribe my channel for more such videos